Your excellency प्रधानमंत्री sheikh hasina जी, असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल में मेरे सहयोगी श्री हरदीप पुरी जी और हमारे असम के ही और भारत सरकार के मंत्री श्री रामेश्वर तेली जी, Bangladesh सरकार के मंत्रीगण और हमारे साथ जुड़े अन्य सभी साथियों, नमस्कार। भारत Bangladesh संबंधों में आज एक नए अध्याय की शुरुआत हुई है। India-Bangladesh Friendship पाइपलाइन, इसकी नींव हमने सितंबर 2018 में रखी थी और मुझे खुशी है कि आज प्रधानमंत्री sheikh hasina जी के साथ इसका उद्घाटन करने का भी अवसर आ गया। यह भी संतोष का विषय है कि कोविड महामारी के बावजूद भी इस प्रोजेक्ट का काम जारी रहा। इस पाइपलाइन से उत्तरी Bangladesh के विभिन्न जिलों को एक million metric ton high speed diesel की आपूर्ति की जा सकेगी। पाइपलाइन के द्वारा सप्लाई से खर्च तो घटेगा ही, इस सप्लाई का कार्बन फुटप्रिंट भी कम होगा। भरोसेमंद और किफायती डीजल सप्लाई कृषि क्षेत्र के लिए विशेष रूप से लाभदायक होगी। स्थानीय उद्योगों को भी इसका लाभ मिलेगा। आज की वैश्विक स्थिति में कई विकासशील अर्थव्यवस्थाएं अपनी खाद्य और ऊर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जूझ रही हैं। इस संदर्भ में आज के आयोजन का महत्व और भी अधिक है। साथियों, पिछले कुछ सालों में प्रधानमंत्री sheikh hasina जी के कुशल नेतृत्व में Bangladesh ने उल्लेखनीय प्रगति की है। इस पर हर भारतीय को गर्व है और हमें खुशी भी है कि हम Bangladesh की इस विकास यात्रा में योगदान दे पाए हैं। मुझे विश्वास है कि यह पाइपलाइन Bangladesh के विकास को और गति देगी और दोनों देशों के बीच बढ़ती कनेक्टिविटी का भी उत्कृष्ट उदाहरण रहेगी।
यह आवश्यक है कि हम अपनी कनेक्टिविटी के हर स्तंभ को सुदृढ़ करते जाएं, चाहे वह परिवहन के क्षेत्र में हो, ऊर्जा के क्षेत्र में हो, बिजली की ग्रिड की बात हो या डिजिटल क्षेत्र में। जितनी हमारी कनेक्टिविटी बढ़ेगी, उतना ही हमारे पीपल टू पीपल संबंधों को बल मिलेगा। मुझे याद है कि कई वर्षों पूर्व प्रधानमंत्री sheikh hasina जी ने 1965 से पहले की रेल कनेक्टिविटी बहाल करने के अपने विजन के बारे में चर्चा की थी और उसी समय से दोनों देशों ने मिलकर इस पर बहुत प्रगति की है। इसी का परिणाम है कि कोविड महामारी के दौरान हमें रेल नेटवर्क के द्वारा Bangladesh को ऑक्सीजन आदि भेजने में सुविधा रही। उनके इस दूरदृष्टि भरे विजन के लिए मैं प्रधानमंत्री sheikh hasina जी का हृदय से अभिनंदन करता हूं। साथियों, बिजली के क्षेत्र में हमारा आपसी सहयोग बहुत सफल रहा है। आज भारत Bangladesh को 1100 मेगावाट से अधिक बिजली सप्लाई कर रहा है। Maitri super thermal power plant की पहली यूनिट भी चालू हो गई है। इसका उद्घाटन हमने पिछले साल प्रधानमंत्री sheikh hasina जी की भारत यात्रा के समय किया था और अब हम दूसरी यूनिट को भी जल्दी चालू करने की दिशा में काम कर रहे हैं। जहां तक ऊर्जा सहयोग की बात है, हमारा पेट्रोलियम ट्रेड एक बिलियन डॉलर पार कर चुका है। यह खुशी की बात है कि हमारा सहयोग हाइड्रोकार्बन की संपूर्ण वैल्यू चेन में है, चाहे वो अपस्ट्रीम हो या मिडस्ट्रीम या डाउनस्ट्रीम। इस पाइपलाइन से यह सहयोग और व्यापक होगा। मैं इस प्रोजेक्ट से जुड़े सभी अधिकारियों, विशेष रूप से नुमालीगढ़ रिफाइनरी और Bangladesh पेट्रोलियम कॉरपोरेशन को बधाई देता हूं। एक्सेलेंसी, कितना शुभ संयोग है कि आज का यह उद्घाटन बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म जयंती के एक दिन बाद हो रहा है। बंगबंधु के सोनार बांग्ला विजन में पूरे क्षेत्र का मैत्रीपूर्ण विकास तथा समृद्धि शामिल था। यह संयुक्त प्रोजेक्ट उनके इस विजन का उत्तम उदाहरण है। एक्सेलेंसी, भारत Bangladesh सहयोग के हर पहलू को आपके मार्गदर्शन का लाभ मिलता रहा है। इसमें यह प्रोजेक्ट भी शामिल है। मेरे साथ इस आयोजन में शामिल होने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और इस प्रोजेक्ट से लाभान्वित होने वाले सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। धन्यवाद।
Thank you, Excellency. I thank the two Prime Ministers for their gracious presence and thank all the distinguished guests for joining us.